नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, nagpur का रहने वाला परवेज पटेल उर्फ पप्पू लगभग छः आठ महीने पहले नंदनवन पुलिस द्वारा एक बड़ी कार्रवाई की गई थी। परवेज पटेल इस कार्रवाई के बाद भी पुलिस और कानून से बेखौफ होकर अपने कामों को अंजाम देता रहा। परवेज पटेल लोगों को धमकाना, डुप्लीकेट नोट का काम करना, एक के बदले डबल पैसे देने का झांसा देकर लोगों के साथ धोखाधड़ी करना, ज़बरदस्ती प्लॉट हड़पना, ऐसे न जाने कई काम करता रहा और इसमें कई करोड़ रुपए उन्होंने लोगों के साथ में धोखाधड़ी किया। ये काम बेखौफ तरीके से कानून से बिना डरे परवेज पटेल करता रहा। सेकेंड हैंड गाड़ी बिलाल एंटरप्राइजेस के आड़ में न जाने कई लोगों को बेवकूफ़ बनाया, कई लोगों के साथ धोखाधड़ी किया। अपने गाड़ी के नीचे जिस गाड़ी में वो घूमता था, लगभग दो या दो से अधिक गाड़ियों में एक ऐसी विशेष व्यवस्था रखा था जिसमें डुप्लीकेट नोट रखता था, जिसमें चेकिंग के दौरान या फिर किसी को शक ना हो ऐसे व्यवस्था रखा था। कई ऐसे लोग मिले जो परवेज पटेल से मिलने के बाद में उसे वो बड़े पैमाने पे डुप्लीकेट नोट दिखाता था, जिसके बाद लोगों को यकीन हो जाता था कि शायद मेरे पैसे भी एक महीने के बाद में डबल से अधिक हो जाएंगे। अक्टूबर 2023 को यह सिलसिला ऐसे ही चलता रहा, लेकिन अक्टूबर 2023 को एटीएस की बड़ी रेड हुई। बिलाल का ऑफिस और घर एक ही बिल्डिंग में है। एटीएस की इस कार्रवाई के बाद परवेज पटेल के गुर्गों के बीच, उसके साथियों के बीच में खलबली मच गई। परवेज अभी कहाँ है, इस पे अभी तक कोई जानकारी सामने नहीं आई है। अब खास बात यह है कि यह सिलसिला यहीं समाप्त नहीं होता है। परवेज के घर दो गन और एक जिंदा कारतूस, यानी कि घर से दो बंदूक मिलना, ये अपने आप में बड़ी बात है। लेकिन हम अगले एपिसोड में आपको बताएंगे कि ये गन कैसे मिली, कैसे पुलिस को जानकारी मिली, किसने बताया और कैसे क्या-क्या हुआ, वो सब कुछ हम अगले एपिसोड में आपको बताएंगे। फिलहाल आप हमारे साथ बने रहें, देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN NEWS पे। जय हिंद।